सुप्रभाद बच्चो आज हम हिंदी ग्रामर पढ़ेंगे हिंदी ग्रामर में तुकांत वाले शब्द पढ़ेंगे हिंदी ग्रामर में आता है ना लास्ट में कभी कभी दिया जाता है उसको समझने के लिए आज हम कुछ तुकांत शब्दों को देखेंगे तुकांद मतलब last में जो आता है जो शब्द होता है लास्ट में जो होता है वैसा ही दूसरा शब्द होना चाहिए उसी से मिलता जूलता है जिसको इंग्लिश में rhyming words कहते है उसके बारे में पढ़ेंगे आपको सिर्फ शब्दों को देखना है और समझना है तो चलो वच्चो पढ़ना शुरू करते है आप भी मेरे साथ साथ पढ़िए भगत भगत जगत दोनों में last में तो तो है ना तो भगत जगत दोनों एक जैसा लग रहा है तो इसी को तूकांशब्द या राइमिंग words बोलते है मगर अगर मगर अगर चरम करम चरम करम नगर मगर नगर मगर कोहर पोहर कोहर में होर है सेम सेम है पोहर हो और एक दम एक दूसरे से मिल ला है तो राइमिंग words कहलाएगा न गगन मगर भजन वजन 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 चमक दमक पहल चोहल पहल चोहल पोहर नोहर नाक पाक दुनों में सेम को को आया है लास्ट में सारा नारा जान मान जान मान चरह मरर चला लाला चला लाला सपना अपना सपना अपना दिला किला अढ़ आण बाद बाद राद बाद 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 जिला, मिला, जिला, मिला, चरर, मरर, नयन, चयन, नयन, चयन, परम, करम, उधर, इधर, उधर, इधर, कसम, रसम, सड़क, रड़क, लोहर, शहर, अगर, मगर, मटर, कटर, गरम, नरम, कहर, नहर, कान, मान, रात, बात, मकान, दुकान, अपना, सपन, अपना, सपना, साथ, हाथ, साथ, हाथ, तारा, नारा, बिटिया, घटिया, खिला, दिला, छिला, खिला, खिला, तकिया, घटिया, लकडी, मकडी, लकडी, मकडी, विमला, शिमला, टिकिया, तकिया, पानी, वानी, तो ये सब कुछ समान्तुक वाले शब्द थे, समान्तुक वाले मतलब एक जैसे शब्द थे, जो हिंदी ग्रामर में आगे चलके आपको काम आएंगे, तो बच्छो आपको समझ में आया, धन्यवाद, में आपको की वाले में आपको आपको समझ में।